हेलो फ्रेंड्स, आज हम SMPL में नाम रजिस्टर करने जा रहे हैं। चलिए देखते हैं इसका प्रोसेस। टॉप राइट कॉर्नर में थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम मेंबर पर जाएंगे। मेंबर के बाद लिखा हुआ है registration, registration पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। इसके बाद हम आएंगे स्पॉन्सर एसोसिएट आईडी, वो अपना ही दिखाएगा। स्पॉन्सर एसोसिएट नेम अपना ही दिखाएगा। इसके बाद लेग ज्वाइनिंग करना है, कौन सा लेग में आपको ये जो रजिस्टर जिसके नाम कर रहे हो वो किस साइड पे आपको देना है, इसीलिए लेफ्ट और राइट लिखा हुआ है। आप जिस साइड पे देना चाहते हो उस साइड पे आप क्लिक कर दो। जैसे मैंने राइट पर क्लिक किया है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है एप्लीकेंट नेम। एप्लीकेंट नेम के ऊपर टाइप करना है। फिर एप्लीकेंट नेम टाइप करने के बाद आपको नीचे दिखाएगा मोबाइल नंबर। आपको मोबाइल नंबर पर उसका मोबाइल नंबर देना है। मोबाइल नंबर देने के बाद आपको इसके नीचे आ जाएगा स्टेट, कौन सा स्टेट है वो सिलेक्ट करना है आपको। फिर सिलेक्ट करने के बाद आपका आ जाता है सिटी। आप सिटी पर क्लिक करिए और आधार कार्ड पे जो भी सिटी उसका है वही आप सिलेक्ट कर दीजिए। सिलेक्ट करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। फिर सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों रजिस्टर हो जाएगा। इसके बाद ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। एसोसिएट रजिस्टर्ड सक्सेसफुल दिखा दिखाएगा। तो इसके नीचे आईडी होगा, पासवर्ड होगा और ट्रांजैक्शन पासवर्ड होगा। इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद फिर से आप टॉप राइट कॉर्नर में चले जाइए। वहाँ पर आपको पिन मैनेजमेंट देखने के लिए मिल जाएगा। पिन मैनेजमेंट पे जाने के बाद पिन फ्रॉम गेटवे पर जाना है आपको। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा। मिलने के बाद आपको सिलेक्ट करना है प्लान पर। वो आईडी तो अपने आप दिखाएगा, लेकिन प्लान पर सिलेक्ट करना है। अगर जब आप प्लान पर सिलेक्ट करोगे तो ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। और आपको 1250 अगर सिलेक्ट करना है तो mobile recharge के लिए ये देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो इसके लिए अलग थोड़ा प्रोसेस है। ये नंबर ऑफ पिन पर एक डाल दीजिए। डालने के बाद देखिए मेरा नीचे आ गया। फिर 1250 को आपको सिलेक्ट करना है। फिर दोस्तों जो नंबर ऑफ पिन आप एक सिलेक्ट किए हो वो कैंसिल कर देना है।
कैंसिल करने के बाद टोटल एक्सपेंस जो नान दिखा रहा है वो भी हट जाएगा। इसके बाद फिर से एक आप जब दे दोगे नंबर ऑफ़ पिन पर तो ऑटोमेटिक वो नीचे दिखाएगा 1250। देखिए देखिए मैं थोड़ा ऊपर नीचे कर रहा हूँ, वो सिलेक्ट नहीं हो रहा है। देखिए अब सिलेक्ट हो गया। अभी मुझे 1250 पैकेज अब डा, डाल देना है। अमाउंट देखिए 1250 ऑटोमेटिक आ गया। ये देखिए नंबर ऑफ पिन मैंने डाल दिया, इसके नीचे टोटल एक्सपेंस 1250 ऑटोमेटिक आ जाएगा। ठीक है, इस प्रोसेस से इसे करना है। करने के बाद सबमिट पर हमें क्लिक करना है। सबमिट पर जब हम क्लिक कर देंगे तो ये दिखाएगा आर you sure, yes कर देना है आपको। फिर पेमेंट मेथड में आपको जाना है। फिर दोस्तों आपको बहुत सारा पेमेंट मेथड दिखाएगा, जैसे मैंने गूगल पे कर दिया कर दिया है। ऐसे ही नेट बैंकिंग, कार्ड पेमेंट बहुत सारा दिखाएगा आपको ऑप्शन में। उसमें से आपको जिस जो भी सिलेक्ट करना है करके आप पेमेंट मेथड को पूरा कीजिए। पूरा करने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। फिर से दोस्तों आप टॉप राइट कॉर्नर में जो तीन लाइन है वहाँ पर क्लिक करना है। अब हम क्लिक करने के बाद वहाँ से हम जाएंगे टॉपअप पर। टॉपअप के बाद मेंबर टॉपअप पर जाएंगे। मेंबर टॉपअप करने के बाद ऊपर में अपना आईडी दिखाएगा। इसके बाद एंटर लॉगिन आईडी करना है। वो जिस बंदे का आप किए हो रजिस्टर, उसका स्क्रीनशॉट जो लिए थे वही स्क्रीनशॉट से आपको कॉपी कर लेना है आईडी। वो आईडी कॉपी करने के बाद वहाँ पर पेस्ट कर देना है। एंटर लॉगिन आईडी पर आपको वो आईडी दे देना है। ये मैंने दे दिया। इसके बाद हम पैकेज पर सिलेक्ट करेंगे। पैकेज पर सिलेक्ट करने के बाद पैकेज 1250 पर हम सिलेक्ट करेंगे। 1250 पर सिलेक्ट करने के बाद सिलेक्ट पिन पर क्लिक करना है। क्लिक क्लिक करने के बाद ये ऑटोमेटिक एक पिन आ जाएगा। पी वही सबमिट कर देना है। इसके बाद ट्रांजैक्शन पासवर्ड, ये जो ट्रांजैक्शन पासवर्ड है ये अपना ट्रांजैक्शन पासवर्ड हमें वहाँ पर सबमिट करना है। जब हम अपना ट्रांजैक्शन आईडी हम दे देंगे, इसके बाद हमें सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर जब हम क्लिक करेंगे तो ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल दिखाएगा। देखिए मैं अभी कर रहा हूँ, देखिए ये सक्सेसफुल दिखा रहा है, ये सक्सेसफुल हो गया है अभी। तो वहाँ पर फिर से हम जाएंगे वही राइट टॉप राइट कॉर्नर पे जो थ्री लाइन्स है वहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों हम पूरे पेज को लॉग आउट करेंगे।
ठीक है, लॉग आउट करने के बाद ये हमारा आईडी जो हो गया लॉग आउट हो गया। लॉग आउट होने के बाद फिर से हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन करने के बाद हम जिस बंदे का रजिस्टर कर रहे थे उसका जो स्क्रीनशॉट लिए थे उस वहाँ से आईडी और पासवर्ड को उस उस बंदे का आईडी और पासवर्ड को हमें यहाँ पर दे देना है। आईडी पासवर्ड जब हम दे देंगे इसके बाद देखिए ये आईडी पासवर्ड उसका निकल गया है। अभी उसका आईडी और पासवर्ड हमें यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद यहाँ पर हमें फिर से उसका लॉगिन आईडी दे देना है। लॉगिन आईडी देने के बाद उसका जो पासवर्ड है वह वो पासवर्ड भी दे देंगे। फिर लेट्स गो पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर टॉप राइट कॉर्नर पे जो थ्री लाइन्स है वहाँ पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद recharge सर्विस पर आएंगे। recharge सर्विस करने के बाद प्रीपेड recharge पर क्लिक करेंगे। प्रीपेड recharge करने के बाद यहाँ पर प्रीपेड दिखाई देगा, वहाँ पर सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद सिलेक्ट ऑपरेटर पर हम क्लिक करेंगे तो ये कौन सा नेटवर्क का जो नंबर है वो सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हमारे वहाँ पर नीचे में आ जाएगा एंटर नंबर। उस बंदे का जो नंबर दिया है, रजिस्टर किया था, वो नंबर हमें टाइप कर देना है। वो नंबर टाइप कर देने के बाद हमें सबमिट पर क्लिक करना है। जब हम सबमिट पर क्लिक कर देंगे इसके बाद देखिए ये सबमिट हो रहा है। ये सबमिट होने के बाद ये recharge सक्सेसफुल दिखाएगा। तो इसका recharge जो सक्सेसफुल दिखाएगा वो उसका मैसेज उस नंबर पर चला गया होगा। तो ये recharge अभी देखिए सक्सेसफुल दिखाएगा। जब सक्सेसफुल दिखाएगा ये देखिए recharge सक्सेसफुल ओके। इसी तरह दोस्तों हम S M P L Subhotam multitrade private limited पर हम आ, एक नए बंदे का registration हम कर सकते हैं। ये जो registration प्रोसेस ये चार प्रोसेस में होता है। इस चार प्रोसेस को फॉलो करने के बाद ये आपका पूरा registration प्रोसेस कंप्लीट होगा। ओके दोस्तों, thank you.